दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगी अगर घर में नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, घर में अगर आपको लगता है भूत प्रेत का साया है तो उसको कैसे दूर किया जा सकता है, कौन से ऐसे उपाय हैं या कौन सी ऐसी चीज़ है जिनसे घर में आई नेगेटिविटी या भूत प्रेत के साये को हटाया जा सकता है और किस चीज़ से नेगेटिविटी जो है दूर भागती है, किस चीज़ से भूत प्रेत का साया जो है डरता है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, मैं वीना गौतम, एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर, आप सभी का मेरे चैनल veenajikiremedies में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, घर के कोनों में नमक का ढेला रखने से नकारात्मक शक्तियां चली जाती हैं। इससे घर की तरक्की में आ रही बाधाएं दूर होती हैं। कई घर भूतिया होते हैं, वहाँ मौजूद नकारात्मक शक्तियों के चलते वहाँ रहने वालों की तरक्की नहीं हो पाती है, वे अस्वस्थ रहने लगते हैं और धन की हानि समेत कई परेशानियां आने लगती हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए मैं आपको कुछ ऐसे असरदार उपायों के बारे में बताऊंगी जिनसे घर से भूत प्रेतों का सफाया हो जाएगा। दोस्तों, कहते हैं भूत प्रेत सबसे ज़्यादा नमक से डरते हैं क्योंकि ये नकारात्मक शक्तियों को हटाकर सकारात्मकता लाता है। इसलिए अगर घर के हर कोने में साबुत नमक को किसी कागज़ व कपड़े में लपेट कर रखा जाए और इस तरह का उपाय हर सप्ताह किया जाए तो इससे घर में कभी भी भूत प्रेत का साया नहीं टिकता है। दोस्तों, साबुत नमक के उपाय से कोई भी भूत प्रेत आत्मा व्यक्ति पर बुरा असर नहीं डाल पाती है। इससे धन हानि व अन्य किसी तरह के नुकसान से बचाव होता है। अगर भूत बाधा से ग्रसित व्यक्ति के सिर में साबुत नमक सात बार घुमाकर किसी चौराहे पर फेंक देने से समस्या दूर हो जाती है। भूत प्रेत ज़्यादातर घर का एक ऐसा कोना ढूंढते हैं जहाँ वे फल फूल सके। ऐसा ही एक कोना बाथरूम में, यहाँ अंधेरा होने व गंदगी के चलते आत्माएं इसको अपना बसेरा बनाती हैं। इसलिए यहाँ एक कांच के जार में समुद्री नमक भरकर रखने से प्रेत आत्माओं का वास खत्म हो जाता है। जार में रखे गए नमक का प्रत्येक पंद्रह दिन में बदल देना चाहिए। घर में प्रेत आत्माओं को भगाने के लिए देवदारू, हींग, सरसों, जौ, नीम के पत्ती, कुटकी, कटेली, चना, मोर पंख और देसी घी मिलाकर मिट्टी के पात्र में जलाने से नकारात्मक शक्तियां चली जाती हैं। इससे घर की रुकी तरक्की की समस्या दूर हो जाती है। साथ में अगर उपले पर आप गंधक और लोबान जलाते हैं तो इससे भी नेगेटिविटी घर से दूर हो जाती है। यदि कोई व्यक्ति भूत बाधा से पीड़ित है तो मंगलवार शनिवार के दिन जावित्री व श्वेत अपराजिता के पत्तों से को पीसकर उसके रस पीड़ित व्यक्ति को सुंघाएं। ऐसा करने से नकारात्मक शक्तियां व्यक्ति को छोड़ देती हैं।
बुरी आत्मा के साये से छुटकारा पाने के लिए सेंधा नमक, चंदन, कुटे घृत को सरसों के तेल में मिलाकर जलाएं। अब इसका धुआं पीड़ित जातक को दिखाएं। ये प्रक्रिया प्रत्येक मंगलवार व शनिवार को करें। ऐसा करीब 21 दिनों तक लगातार करें। ऐसा करने से समस्या से छुटकारा मिलेगा। प्रेत बाधा को दूर करने के लिए पुष्प नक्षत्र में चिरचिटे अथवा धतूरे के पौधों को जमीन में दबा दें। ऐसा करते समय जड़ का हिस्सा ऊपर की ओर रखें, जबकि पौधे का हिस्सा पूरी तरह से जमीन के अंदर दबा दें। ऐसा करने से बुरी आत्माएं कभी भी नहीं फटकेंगी। अगर कोई व्यक्ति भूत बाधा से ग्रसित है तो उसे बबूल, देवदारू, बेल की जड़ व प्रियंगु को जलाकर इसका धुआं दिखाएं। अब सभी सामग्री के जल जाने पर इसकी राख को किसी चौराहे पर रख दें। इससे समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। जिन लोगों को नकारात्मक शक्ति अपना शिकार बनाती रहती हैं, उन्हें लौंग, रक्त चंदन, धूप, लोहबान, गोरोचन, केसर, बसलोचन, समुद्र शोख, अरबा, चावल, कस्तूरी, नाग केसर, जई, भालू के बाल व सुई का भोजपत्र के साथ अपने शरीर व लगन के अनुकूल धातु के ताबीज में भरकर गले में धारण करना चाहिए। ये प्रक्रिया मंगलवार शनिवार को ही करनी चाहिए। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा भूत प्रेत ऊपरी बाधाओं से ग्रसित व्यक्ति के ऊपर से उतारी गई वस्तुएं अक्सर बीच चौराहे पर पाई जाती हैं। कभी-कभी जाने अनजाने में किसी व्यक्ति का चौराहे पर रखी हुई इन वस्तुओं पर पैर पड़ जाता है अथवा कोई इन्हें लांघकर चल देता है तो वह अस्वस्थ होने लगता है। अपनी सुरक्षा एवं अदृश्य बाधाओं से बचने के लिए हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि रात्रि में दूध पीकर एवं खीर खाकर अकेले घर से बाहर न निकलें। पीपल, बरगद एवं इमली के वृक्ष के नीचे न थूकें तथा न ही अन्य किसी प्रकार से गंदगी करें। यदि स्थान पर यदि टोटका किया हुआ हो तो उस स्थान से बच के निकलें। उसके ऊपर पैर पड़ना, उसके ऊपर से होकर निकलना परेशानी का कारण बन सकता है। यदि आपको अशुभ सपने आते हैं तो सिरहाने फिटकरी रखकर सोएं। इत्र लगाकर समय से बाहर न निकलें, न ही एकांत में रहें। रुमाल में अथवा साड़ी के पल्लू में एक कोने में थोड़ी सी सुगंधित हींग बांधनी चाहिए तथा इसे दिन में एक बार अवश्य सूंघना चाहिए। जब भी किसी कारण से शमशान में जाना पड़े तो बाहर निकलकर नीम की पत्तियां अवश्य चबानी चाहिए। सुरक्षा हेतु मंगलवार के दिन हनुमान जी का चोला चढ़ाना चाहिए तथा सिंदूर की बिंदी भी लगानी चाहिए। इससे भूत प्रेत की बाधा से मुक्ति मिलती है। जिस व्यक्ति पर यदि ऊपरी बाधा का प्रभाव है तो इसके अपने शयन कक्ष में मोर पंख इस प्रकार रखना चाहिए कि वे उसे दिखते रहें। बरगद के वृक्ष की लटकी जटों को गांठ न खोलें। जिस स्थान पर तांत्रिक प्रयोग करने के चिन्ह एवं वस्तुएं हों उस स्थान से दूर रहें।
यदि कोई साधु संन्यासी तांत्रिक एवं टोटके करने वाला व्यक्ति कोई सुपारी, लौंग, इलायची एवं पान आदि वस्तु खाने के लिए दे तो इसका सेवन ना करें, अपितु उसे बहते जल में प्रभावित कर दे। ऐसे वस्तुओं को भी साथ में न रखें। झाड़ू, धान कूटने वाला मूसल अस्वस्थ व्यक्ति के ऊपर से उतार कर उसके सिरहाने रख दें। गाय के गोबर का कंडा, उपला व जली लकड़ी की राख को पानी में भिगोकर एक लड्डू बनाएं और उसमें पाँच रुपए का सिक्का घोंस दें। फिर उस पर काजल और रोली की सात बिंदी लगा दें। तत्पश्चात लोहे की एक कील भी उसमें घुसा दें। अब उस लड्डू को स्वस्थ व्यक्ति के ऊपर से सात बार उतारकर चुपचाप नज़दीक के किसी चौराहे पर रखाएं। जाते जाते समय किसी से बातचीत ना करें तथा पीछे मुड़कर भी न देखें। यह क्रिया को करने के भूत प्रेत से ग्रस्त व्यक्ति बहुत ही जल्दी स्वस्थ होने लगता है और घर से भी अगर कोई ऐसी समस्या है तो वो भी बाधा भी दूर हो जाती है। Dosto, aaj maine is video में बताया है कि नकारात्मक ऊर्जा घर के अंदर से कैसे बाहर निकालनी चाहिए। वैसे व्यक्ति के अंदर भी अगर ये नकारात्मक ऊर्जा है तो उसको कैसे दूर किया जा सकता है, उसके उपाय मैंने शेयर करे हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.